हेलो दोस्तों मैंने आज आपको लेकिया ही अपनी बैल्क्नी में और मैं आपको दिखाएँगे कि मैंने कोन-कॉन से ब्लांटाइए होई है तो सबसे पहले हम सुर्वात करेंगे इस प्लांट से इसका नाम है क्रॉटन दूसरों ऐसे क्रॉटन के काफी सारी वराइटी आती है पर यह है लैमन क्रॉटन जो कि बहुत जादा खुब सुर्ण लगता है देखने में आप देखरों इसमें यलो ग्रीन कलर का कंबिनेशन है इनकी पतियों में जो कि बहुत जादा सुन्दर लगता है यह प्लांट दूसरों मैं एक महीने पहले लेकिया आई थी जो कि आज में काफी हेल्दी लगने लग रहा है ठच वर टच यूड दूसरों इसके अलावा मेरे पास करॉटन रा एक और प्लांट है जो कि लिबिस् इस टीक है यह काफी हेल्दी भी और इसमें पतिया भी काफी अच्छी आई हुई है तो इस एक नया प्लांट और लगाया जा सकते है जब मैं दूसरों इससे नया प्लांट लगाऊंगी तो उसकी वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी मैं आपको इसकी मिटी दि होता है अगर आप चाहते हैं कि को रोड़न को कैसे हिल्दी रख सकती है इसकी वीडियो वनाई तो आप मुझे कमेंट करके जुरू बरताईएगा वैसे जो क्रोटम प्लांट था उसे भी आप इंडोर रख सकती हो दोस्तों यह एरिका पाम में साइथ 8 या 9 मेने पहले लेके आई थी और आज भी बहुत ज़्यादा हेल्दी है आप देख रहे हो कितना ज़्यादा हेल्दी है अगर आप चाहते हो कि आप इसकी वीडियो दे में डिवाइड कर सकते हो जिस से आप एक ही आरी काप मुझे काफी सारे प्लाट लगा सकते हो कि अ अगर आप चाहते हो किमिव fala कर समझ तो अब गाने कर सादें लिगल चाहा हुए चाह सबसे अच्छी बात ही है कि ए्पाइशों करते हैं सबसे एक इन्दोनों के रहाइदा ए accent इसमें यह फते सब्लेक्र से च्छोटे प्लाइट में थोकर सी प्लान्ट बॉर्ट di तो मेने इसमें लगाए हdos decision a huge growth आखुक हैarıए तो काफ़ी ज्यादा अची growth आखुकी है हने कीthank कर्वीर टीन मेहने पहले ही लगाए मैने और आप देख रहे हो तीनUMे किस यह अची growth आखे है देखने भी कितने ज्यादा खूब शुरुत लगने लग रहे हैं इनके जो दोस्तों पत्ते होते हैं वो काफी मोटे होते हैं और इसलिए इसमें पानीश ज्यादा रेगुलर देने की बिल्कुल भी जूरत नहीं होती है आपको साइद मैं नहीं दिख रहा हो तो मैं पास से हैं इसके देख रही हो आप पत्ते कितने मोटे मोटे हैं जिससे पता चल रहे है कितने अको कि इसकी काफी जहता वराइटी आती है पर ये मेरे पास ब्रूही टाइप यह नहीं है अब है करSub i प्लाइट में एक जुछी द्यान रुकिन के जुरित है कि पानी बिल्कुल यहाता नहीं होती है। ये अगर ये पॉल्ट हो जाँए को अच्छी जाँँ आ जाते अां जाते मैं ऺड़ाप ऑपानी ऑघ्यat chemotherapy जब इन में से नई प्लांट निकलेंगे तो मैं आपको इसकी वीडियो दिखाऊंगी देख रहे हो दोस्तों सारे की सारे कितने हेल्थ है ठचूड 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 वैसे तो दोस्तों इसमें जादा केर की जुरत बिल्कुल भी नहीं होती बट इसमें फंगस लगने का ड इसके बाद मैं आपको दिखाती हूं मनी प्लांट मैं इसको भार निकल की दिखाती हूं यह मनी प्लांट दोस्तों इस पोट में मैंने न्यू लगाया है और इसमें गुरोध भी होने लगी है आप देख रहे हूं छोटे-छोटे न्यू प्लांट आने लगी हैं दूसरी मनी प्लांट मोर्सली खराब हो जाता है जल्दी से नहीं चलता अगर आप इसे पानी में डीप करके रख रहे हो मतलब बोतल में या किसी ग्लास में मनी प्लांट को डीप करके रख रहे हो पानी में और उससे जल्दी से जड़ा जाती है और उसके बाद अगर आप इसे मिट् काफी healthy भी है मैं आपको दिखा देती हूं कि कैसे आपको इसे पानी में डीप करके रखना है मैंने इस तरह से काफी मनी प्लांट को प्लास्टी की बोटल में काज की बोटल में रखे हुए हैं जिसमें आप रखना चाहते हो वैसे रख सकते हो ऐसा कुछ नहीं कि मनी नहीं हुए है इसे पानी में रखे हुए आइधिंग 15 या 20 दिंग पहले ही मैंने इसे पानी में रखा था इसे मैंने काज की बोटल में रख दिया और कुछ मार्बल में डाल दिये ताकि यह देखने में और जादा खुब सूरत लगे वैसे आप इसे कहीं में रख सकते हो कीचर में लिविंग रूम में जहां आपका मन करें वहां रख सकते हो इसे यह देखने में बहुत जाता अच्छा लगता है और पोजिटिव एनर्जी भी प्रवाइड करता है इस तरह से मैंने मनी प्लांट काफी सारे लगाए हुए हैं मैं आपको बाद में दिखाऊंगी नेक्स वीडियो में मनी प्लांट की काफी सारी वराइटी अब मैं आपको दिखाने वाली एरो हेड का प्लांट मतलब सिंगॉनियम का प्लांट दोस्तों यह आपको देखने में हलकी सी लीप्स इसकी डल लग रही होगी मतलब मुझाय वह लग रहा होगा वह यह इसलिए है क्योंकि यह मैंने खल ही रिपोर्ट किया है रिपोर्ट करने के वज़े से इसकी लीप्स में हलकी सी डलने साथ चुकी है मतलब यह हलका सा जूख चुका है बट इसकी केर करेंगे और इसे फिर से रिफ्रेस करेंगे वैसे दूसरों यह भी भहुँ जादा खुबसूरत प्लांट में से एक है आप इसे भी इंडोर रख सकते हो और आप डोर भी ड़ग सकते हो इसे पर ज़्यादा धूप की जुरूरत नहीं होती हलकी दूप में यह बहुँ जादा अच्छा सफर करता है बहुँ जाद अच जाता है और इसे आप इंडॉर भी रख सकते हैं इंडॉर के लिए बहुत जादा खूबसरत प्लांट में से एक है और यह साथ में लखी भी है यह पॉजिटिव एनर्जी प्रवाइड करता है तो यह इंडॉर के लिए सबसे अच्छा परलांट है अगर आप इसे इंडॉर तो इसे आप एक या दो गंटे के लिए भारक दीजिए मॉर्निंग की दूप दे दीजिए जिससे यह खिला खिला रहेगा अब मैं आपको दिखाने वाली नेक्स प्लांट दोस्तों यह भी स्नेक प्लांट है एक्चली प्लांट को इधर उज़र करते हुए कुछ डंडिय कोल कि अब जाए तो आप उसे पानी में डिप कर सकते हो Pानी में टिप करने से यह हैल्धी भी रहते हैं और इनसमें जढ़ भी आ जाति है। और यह सिंगोनियों का लीपस है यह भी अपने प्लांट से अलग हो गया था तो इसे मैंने पानी में टीप कर दिया अब देखते हैं इसमें से जड़ आती है या नहीं आती अब हम बात कर लेते हमारे नेक्स्ट प्लांट की वो है दूलसी तो दोस्तों हर घर में होती है इसलिए हर किसी को पता होगा कि दूलसी की देखपल कैसे करनी है मला दूलसी को कैसे रखना है पर दोस्तों मौरसी हर घर में न छोटे पते होते मतलब मेरे भी दूलसी में छोट अगर आप भी जाना चाहते हो कि बड़े पत्ते कैसे आते हैं तो आप मुझे कमेट करके जुरूर बताईएगा मैं इसके लिए वीडियो बनाऊंगी मैंने इसमें हल्की हल्की हल्दी डाल दिया ताकि इसमें बैक्ट्रिया ना लगे अकर आपकी भी तूलसी में बैक्ट्रि केले का पोदा तो तूलसी की तरह सुब माना जाता है इसकी भी पूजा की जाती है जैसे हम तूलसी माता की पूजा करते है वैसे ही केले की पोदे की पूजा की जाती है कहते है इसमें विश्यों को कुवान वास करते है जो की वीरबार को कथा की जाती है तो मलब केले की प पोदे को लगा सकते हो जिससे आपको positive energy मिलेगी यह चोटा सा plant है दोस्तों केले का इसका जो बड़ा plant था उसमें एक new growth हुई थी तो उस new growth को मैंने स्पोर्ट में लगा दिया जो कि अब काफी बड़ा हो चुक है काफी बड़ा plant बन चुक है देखने में कितना ज्यादा खूबसूरत भी लग रहे हैं इसमें मैंने कलकॉंपोस्ट आला था केले के पोदे में सबसे अच्छी बात ही है कि आप इसके बेबी प्लांट को बहुत सबी भी प्लांट था वो मैंने रिपॉर्ट किया है इसके पत्ते भी आप देख रही हो कि कितने बड़े बड़े पत्ते हैं इसके तो दोस्तों आपको मेरी छोटी सी बैलकनी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जुरू बताइएगा मैं आपको नेक्स वीडियो में अपना टेरेस दिखाऊंगी जो कि बहुत जादा खूसरत है और दिखाऊंगी कि वहां मैंने कौन-कौन से प्लांट लगाए हुई है आ साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले बाई फ्रेंड्स मिलते हैं दूसरे वीडियो में जादो झालियो में आपको प्लांट लगाए हुई हुई है